नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इन गलतियों के विषय में बात करेंगे जिनको करने से शादियां बर्बाद हो जाती हैं, नहीं टिक पाती। ये गलतियां बहुत सारे लोग करते हैं। तो अगर आपके घर में आपके बच्चे की शादी होने वाली है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आप ये गलती ना करें। और फ्यूचर में अगर आपको अपने बच्चे की शादी करनी है तो भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज़ आप इतनी नज़र हाई ले लोगे कि शादी टिकेगी ही नहीं। मैक्सिमम शादियां नज़र हाई लगने से बर्बाद होती हैं और नज़र हाई हम लोग जाने अनजाने में खुद ही ले लेते हैं। तो कारण क्या है, गलतियां क्या हैं, बिना देरी करते हुए आपको बताता हूँ। पहली गलती, पहली गलती क्या होती है कि जैसी कोई रिश्ता पक्का होता है हम उसका ढिंडोरा पूरी दुनिया में पीट देते हैं। रिश्तेदारी में बताएंगे, पड़ोसन को बताएंगे, सहेली को बताएंगे, हर एक को बताएंगे। मतलब पेट में, घर की औरतों के पेट में बात नहीं पचती, फ़ोन घूम जाते हैं जगह जगह। और कि जिससे भी मिलना जुलना है, जिसको से भी आप मन की बात शेयर करते हो, उससे आप सब कुछ बोल दोगे। और ल-, इतना आप बड़ा चढ़ा के लोग बोलते हैं दूसरे को जानबूझ के डाउन दिखाने के लिए, नीचा दिखाने के लिए और अपनी प्रभुसत्ता दिखाने के लिए, अपने आप को ऊंचा दिखाने के लिए खुद नोइंगली भी बोलते हैं। और जब आप दूसरे को इतना बड़ा चढ़ा के बोलोगे तो वो इनसिक्योर होगा ही होगा, और वो इनसिक्योरिटी में फिर उसके बाद नज़र लगाता है, क्योंकि वो ये सामने वाला घबरा जाता है और वो कहता है अरे इनका तो बहुत बढ़िया काम बन गया, और उसी मोमेंट आपको नज़र लग जाती है। और इस वजह से बहुत सी शादियां हो ही नहीं पाती। रोके के बाद शादी टूट जाती है, सगाई के बाद शादी टूट जाती है, सगाई हो गई, शादी होने से पहले खटास पड़ जाती है, कोई झगड़ा पड़ जाता है, उसके पीछे भी नज़र हाय का बहुत बड़ा रोल होता है। दूसरी गलती क्या लोग करते हैं, अब ये सुनिए। दूसरी गलती है कि शादी का कार्ड उनको भी दे देते हैं जिनको नहीं देना चाहिए। हम क्या करते हैं, जिस रिश्तेदार से प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा है, जिस padosi से झगड़ा होके चुका है, जिस दोस्त से मनमुटाव चल रहा है, उनको भी कार्ड पकड़ा देते हैं, ये सोच के कि शायद अब रिलेशन सुधर जाएंगे। हम अपनी तरफ से के पहल कर रहे हैं कि रिलेशन को सुधारने के लिए कि भाई इनको शादी में बुला लो। हाँ, एक मिनट के लिए एक ये पॉजिटिव पहल है, पर ये ज़रूरी नहीं कि सामने वाला बंदा भी वैसी ही सोच रखता हो, उसके अंदर भी पहल करने का मन हो, आपसे रिलेशन बनाने का मन हो, ये ज़रूरी तो नहीं। और होगा क्या कि आपने तो अपना अच्छा एक नीयत से उसको कार्ड दिया रिलेशन सुधारने के लिए, वो उसी कार्ड को देखेगा, पढ़ेगा, कोसेगा आपको, बद्दुआ देगा, हाय लगाएगा, नज़र लगाएगा, और शादी में आएगा तो भी नज़र हाय लगाएगा, बद्दुआ देगा, कोसेगा, आप ही का खाना खाएगा, आप ही का पानी पिएगा और dua की जगह बद्दुआ दे के जाएगा। और अगर कोई ज़्यादा ही कमीन हुआ तो टोटके का कुछ भी आइटम गिफ्ट में पैक करके आपको पकड़ा देगा।
तो आप भला करने चले, रिलेशन बनाने चले, आप खुद ही अपने बच्चे की शादी बर्बाद कर लोगे। तो अगर पड़ोसी से झगड़ा हुआ है, एमिकेबली प्यार से बना लो, ज़रूरी नहीं है ब्याह में ही बुलाना है। रिश्तेदारी में झगड़ा हुआ है, प्रॉपर्टी के झगड़े हर रिश्तेदारी में होते हैं। कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ प्रॉपर्टी का झगड़ा ना हो, रिश्ते चाचा से, ताऊ से, बुआ से, मासी से, कोई ऐसा घर दुनिया में नहीं है। तो झगड़ा जब हो लिया तो वहाँ पे वो प्यार अब नहीं रहा। एक बारी जो कहते हैं ना, डाली टूट गई है, वो दोबारा नहीं जुड़ सकती। जुड़ेगी भी तो उसमें वो दरार रहेगी, वो अलग ही पता लगेगा कि दो अलग हिस्से हैं जिनको बस ज़बरदस्ती चिपकाया गया है। तो रिलेशन बनाने के दूसरे तरीके देखो, शादी में मत बुलाओ, क्योंकि ये अपने आप में एक बहुत बड़ी गलती लोग करते हैं और उससे झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तीसरी गलती क्या करते हैं? तीसरी गलती करते हैं कि खाना लेट खोलते हैं शादी का, जानबूझ के। भाई अगर आपकी पॉकेट अलाउ नहीं करती कि आप 500 आदमी को जिमा सको, 800 आदमी को जिमा सको, 1000 आदमी को जिमा सको, तो आप कम लोग बुलाओ। लोग बुला लेते हैं ढेर सारे, फिर उसके बाद शादी वाले बैंक्वेट हॉल वाले से, बारात वाले से झगड़ा करते हैं कि तू खोमचे रख 10 और खोमचे ज़्यादा से ज़्यादा रख, 12 बजे तक खोमचे चलने चाहिए, 10 बजे तक, 11 बजे तक खोमचे ही चलने चाहिए, ताकि मैक्सिमम लोग खोमचे खा के निकल लें। खोमचे में क्या है, गोलगप्पे, टिक्की, चाट पकौड़ी, चाउमीन, ये सब खा के लोग निकल जाएं। और जो फिर उसके बाद 12 बजे तक थक हार के जो बिल्कुल ही ढीठ होंगे अगर कोई, भाई वो रुकेंगे, अदरवाइज़ बाराती रुकेंगे या घर के रुकेंगे। तो सिर्फ उन्हीं के लिए रोटी खोलनी पड़े, क्योंकि पर प्लेट का हिसाब है। तो जब आपके बस की नहीं है खर्चा करना, तो आप क्यों किसी को बुला के बेइज्जत कर रहे हो? कोई भी बंदा भूखा पेट आपके यहाँ से गया तो वो आपको खुद ही, आप अपने मन से सोचो, वो आपको dua देगा या बद्दुआ देगा? आप ही के साथ ऐसा हो, आपको ब्याह में बुलाया जाए, 12 बजे तक खाना ना खोला जाए और आप सिर्फ एक आध टिक्की विक्की से तो पेट भरोगे नहीं, या पूरे 100 गोल गप्पे ठूस के तो पेट भरोगे नहीं। थक हार के अब सगन पकड़ा के देखोगे लेट हो रहा है, अगले दिन ऑफिस भी जाना है, 100 काम है, बच्चों को स्कूल जाना है, 100 तरीके, आप घर आ जाओगे और गाली देते हुए आप आओगे मनी मन, रास्ते पर आते हुए भी उसे कोसोगे। तो वही चीज़ लोग करते हैं गलती, मचूचपना करते हैं। अगर पैसे नहीं है जेब में तो उतने लोग बुलाओ जितनों को आप खिला सको। नहीं खिला सकते, नहीं आपकी पॉकेट अलाउ करती, आपके पास पैसे नहीं है, तो बेइज्जती दूसरों की मत करो।
और वो घर आते हुए अपने आप को कोसेंगे क्योंकि भूखे पेट आएँगे, फिर घर आके अपने लिए रोटी बनाएँगे। कोई भी बंदा ब्याह में जाने के लिए दस बजे का ब्याह है, नौ बजे का ब्याह है, आठ बजे का ब्याह है, छः बजे से हर इंसान तैयार होना शुरू हो जाता है, पूरा दिन अपना प्लान करता है आपकी शादी के लिए, आपकी रौनक बढ़ाने के लिए। और वो फिर आके भूखा जाए, बहुत बड़ा अपमान है, बहुत बड़ा अपमान है। और ऐसे में जब वो हाय लगाएँगे, कोसेंगे, तो वो हाय आपके बच्चों को लगेगी जिनकी शादी आप कर रहे हो। ये सबसे बड़ा तिरस्कार है किसी का कि आप उसे घर बुला रहे हो और एक तरीके से घर ही आप बुला रहे हो, जहाँ भी पंडाल में बुला रहे हो, और उसको खाना नहीं खिला रहे और भूखा भेज रहे हो। और ये समझ लो हज़ारों लोग ये बेवकूफ़ियाँ करते हैं, क्योंकि पर प्लेट सुनते ही घबराहट होती है, तो यही दिमाग लगाते हैं कि खोमचे से ही काम चलवाते रहेंगे, खाना खोलेंगे ही नहीं। खाना जब खोलेंगे जब देख लेंगे मैक्सिमम भीड़ चली गई, तो उससे आपके सामाजिक रिलेशन भी ख़राब होंगे और बद्दुआ हाय इतनी ज़्यादा लगेगी जिसका कोई हिसाब नहीं, जिसकी वजह से आगे चल के वो शादी सक्सेसफुल होगी ही नहीं। क्योंकि अगर आपके यहाँ से पचास लोग भी भूखे गए, सौ लोग भी भूखे गए और उनमें से बीस लोगों ने भी आपको बद्दुआ दी, हालाँकि सारे के सारे देंगे, तो आप खुद सोचिए आपको कितना उसका खामियाजा आगे जाके भुगतना पड़ सकता है। तो ये गलती बिल्कुल ना कीजिए। हैसियत ना हो खिलाने की तो कम लोगों को बुलाइए। बुलाइए जब जब आप वक्त पे खाना खोल सकें, आठ नौ बजे खाना खोल दीजिए ताकि लोग खाना खा सकें। मैक्सिमम लोग शादी में खाना खाने ही जाते हैं, फेरों तक कोई आदमी नहीं रुकता, सामाजिक लोग कोई नहीं रुकता, सब सामाजिक मित्र दोस्त भाई होते हैं, कोई नहीं रुकता, सब सिर्फ आपके रिश्तेदार रह जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा खास हैं, जिनका बिल्कुल ही कनेक्शन है, वही फेरों के वक्त आपको नज़र आएँगे। तो अगर आप उम्मीद करो कि कोई आपके लिए बारह बजे तक, एक बजे तक, दो बजे तक पड़ा रहेगा रोटी की चाह में, तो वो नहीं हो सकता। तो वो गलत चीज़ है, गलत सोच है और गलत ऐसी बात है तो आप अपने सिर्फ लिमिटेड लोगों में फंक्शन कीजिए जिससे कोई दिक्कत ना हो और आपकी पॉकेट पे भी असर ना आए। चौथी गलती लोग क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा लोगों को बुला लेते हैं। बहुत ज़्यादा क्राउड इकट्ठा करने से भी नज़र हाई लगती है। हर एक का नेचर आप नहीं समझ सकते, हर एक की जो अंडरस्टैंडिंग आइडियोलॉजी आप नहीं समझ सकते, तो इसीलिए लिमिटेड लोगों को बुलाइए।
जितना कम लोग होंगे शादी में उतना वो शादी सक्सेसफुल होगी, उतनी ज़्यादा हाई नज़र कम लगेगी। लोग लिटरली दूसरों की तरक्की देख के कुढ़ते हैं, शादी में कौन सी गाड़ी मिली है, कैसा लहंगा पहना है, अरे इतना बड़ा पंडाल है, अरे क्या बढ़िया बैंकट में की है, पैसे तो बहुत हैं इसके पास। तो ये सब डिस्कशनें खाना खाते वक्त चलती हैं। ये नहीं चलती कि अरे हम तो आशीर्वाद देने आए हैं, अरे दुल्हन मिल जाए हम उसको आशीर्वाद दें, दूल्हा मिल जाए उसे आशीर्वाद दें, पूतो ना हो दूतो फलो जो भी है what ever that is, ये दूतो ना हो पूतो फलो what ever that is, ये सब चीज़ें किसी ने नहीं बोलनी। वो अरे ये कितना बड़ा बैंक्वेट हॉल बुक करा है, नोट तो बहुत है इसके पास, यूं ही नाटक करता है, अरे इसने ऊपर की बनाई भी तो बहुत होगी, अरे लड़की को देखो अभी तक तो कोई रिश्ता मिल ही नहीं रहा था, ये तो हमने कराया है। तो उल्टी सीधी ब-, बस बकवास आपस में लोग करते हैं, खाना में बढ़िया नहीं है, इसमें नमक तेज है, अरे केटरर बढ़िया नहीं करा। तो यही सब बातें लोग करते हैं और सगन पकड़ाते हैं, निकल जाते हैं, जो रियलिटी है। तो इसलिए उनको बुलाइए लिमिटेड लोगों को, जिससे थोड़ी आपको, क्योंकि लोग क्या करते हैं, दिखावे के लिए बुलाते हैं कि देखो हमारी शादी में कितने आदमी इकट्ठे हुए, और लड़के वाले ये बदमाशी पहले शुरू करते हैं, क्योंकि कहते हैं अपनी जेब से तो जा नहीं रहा, लड़की वाले की जेब से जाना है, काटो इसको। हजार हम सीधा बोलते हैं उनके पास आदमी नहीं होंगे सौ भी लड़के वालों के पास, पर बोलेंगे हमारी तरफ से तो जी हजार आदमी आएगा, हमारा तो बहुत बड़ा कुनबा है, हमारा तो बहुत बड़ा सर्कल है, हम तो बहुत बड़े सामाजिक वो हैं। क्यों? क्योंकि अपनी जेब से तो पैसा देना नहीं पड़ रहा, पैसा देगा लड़की वाला, तो इसको काटो साले को, इसको लूटो। ये लड़के वालों की मैक्सिमम की आज सोच है। तो हजार आदमी में कैसे पूर्ति करेंगे? अपने बाल काटने वाले को भी बुला ले, अपने टेलर को भी बुला ले, अपने दोस्त को भी बुला ले, अपने दोस्त के दोस्त को भी बुला ले, इसको भी बुला ले, उसको भी बुला ले, उल्टे सीधे लोगों को बुला ले, जो बुलाने लायक नहीं है उन्हें भी बुला ले। तो सिर्फ भीड़ इकट्ठी करनी है शोशेबाजी दिखाने के लिए। तो उसी शोशेबाजी को दिखाने के चक्कर में जो लोग आपके लेवल के नहीं हैं या जो आपकी आइडियोलॉजी से मैच नहीं खाते, वो लोग जब आते हैं तो वो नज़र हाई ही लगाते हैं। फिर उसके अलावा अगर शादी के में <clears throat> आप नॉनवेज का प्रयोग करते हो तो भी negativity आती है। शादी एक पवित्र बंधन है, इसमें बाकायदा रिचुअल्स होते हैं, देवी देवताओं का आवाहन किया जाता है, सात फेरे लिए जाते हैं। अगर हम हिंदू धर्म की बात करें, अग्नि को साक्षी मानी जाती है, अग्नि को, अग्नि देवता को, तो ये छोटी बात नहीं है। उसमें भी उस what is shaadi एक धार्मिक कार्य है।
आप सिंपली किसी रजिस्टर पे साइन करके शादी नहीं कर रहे हो, आप बाकायदा अग्नि को साक्षी मान रहे हो जो सबसे पवित्र मानी जाती है। अग्नि को साक्षी मान के आप फेरे ले रहे हो, कसम खा रहे हो, वचन खा रहे हो, भगवान को, देवी देवताओं का आह्वान करके कर रहे हो, और वहीं पे बराबर जानवरों की लाश के टुकड़े पड़े हुए हैं, कहीं मुर्गा, कहीं चिकन, कहीं बकरा, कहीं कुछ, तो वो शादी कहाँ की टिकेगी? मैं ये नहीं कह रहा सारी शादियां फिर बर्बाद हो जाएंगी, आज भी शादियां हैं जिनमें नॉनवेज खूब पक रहा है, पर negativity आती ही आती है। तो सिर्फ मेहमानों को खुश करने के लिए आप नॉनवेज मत रखिए, नॉनवेज अवॉइड करेंगे शादी में, शादी ज़्यादा टिकेगी। इस बात को गांठ बांध लीजिए। ये कोई दिखावा नहीं है इसमें कि मासूम जानवरों की लाश के टुकड़े पका के रखने से आप बहुत ऊंची नाक वाले बन जाओगे या बहुत रईस कहलाओगे। तो इसीलिए वेजिटेरियन खाना रखिए ताकि कोई भी देवी देवताओं का और पितरों का आपको दोष ना लगे। इसके अलावा शादियों या इसलिए नहीं टिक पाती, Nazar हाई के साथ साथ पितरों की नाराज़गी, देवी देवताओं की नाराज़गी, कुल देवी देवता की नाराज़गी और जिस ईश्वर को आप मानते हो उसकी नाराज़गी भी हो जाती है अगर आप उनको सम्मान नहीं देते। उनसे प्रार्थना करो, उनसे आशीर्वाद लो, उनके लिए खाना की थाली निकलवाओ, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा पहला कार्ड गणेश जी को दिया जाता है क्योंकि वो विघ्न हरता है। अगर आप वो नहीं करते तो भी शादी में negativity बढ़ती है। एक चीज़ और है, अगर शादी में आप किसी भी तरीके से कोई प्रोटेक्शन नहीं रखते, जो आपका फेरे वाली जगह है उसको वेल प्रोटेक्टेड रखवाइए कि वहाँ कोई जाए ना, कोई एक रूम उनसे बात कीजिए कि एक कमरा हो उसमें फेरे हों, ताकि कोई भी बंदा उस एरिया को डिस्टर्ब ना करे। हर एक की एनर्जी होती है, तो अगर वहाँ पे कोई टोटके की चीज़ रख देता है आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि सब मस्त हैं शादी में। तो ऐसे में भी कभी-कभी नेगेटिव एनर्जीज लोगों द्वारा स्टैब्लिश कर दी जाती हैं, जिसके कारण भी शादियाँ नहीं टिकती। तो Nazar हाय तो हम लोग एक्यूमुलेट करते ही हैं, ब्लैक मैजिक भी बहुत ज़्यादा शादियों में लोगों द्वारा किया जाता है, खासकर जो हमारा बुरा चाहते हैं। इसके अलावा शादियाँ आप अगर पहले के ज़माने में जो मुग़ल काल था, अंग्रेज़ों का वक्त था, तब हिंदू जो लोग होते थे, जब बाहर के आक्रमण करने वाले लोग थे, खासकर अगर हम अंग्रेज़ों की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा अत्याचार करते थे इंडियंस पे। तो इस वजह से शादियां रात को होती थी, चुप चुप के, बच के। अब वो चीज़ें नहीं रहीं, अब तो आप आज़ाद मुल्क में हो। सही मायने में शादियां दिन में होनी चाहिए, रात के वक्त असुरी शक्तियां जागृत रहती हैं। आप फेरे पड़ रहे हो रात के वक्त, देवी देवताओं का आह्वान दिन में होना चाहिए, अच्छा मुहूर्त देख के होना चाहिए।
रात के वक्त में जो सबसे ज़्यादा negativity का वक्त होता है, उसमें आप पूरी लड़कियाँ भी सजी धजी हैं, मेकअप भी हुआ हुआ है, परफ्यूम भी लगा रखा है, सब कुछ है पूरा, और तब आप कर रहे हो शादी। तो अपने आप में मैं ये नहीं कह रहा, हालांकि करोड़ों शादियां रात को ही हो रही हैं जब से विधि विधान चल रहा है, पर हम इस चीज़ को चेंज कर सकते हैं। अगर हम दिन में शादी करेंगे वो शादी ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगी। आप ट्राई करके देखिए, दिन की शादी में और भी ज़्यादा आपको फ़ायदे होंगे, स्ट्रेस कम होगा, परेशानियां कम होंगी, जल्दी फंक्शन हो जाएगा। तो जितने कम लोग होंगे, जितना ज़्यादा कम ढिंडोरा पीटा जाएगा, उतनी सक्सेसफुल शादी होगी। जितने ज़्यादा लोगों की इन्वॉल्वमेंट होगी, जितना ज़्यादा दिखावा होगा, उतना ज़्यादा नज़र हाय लगेगी। इसके अलावा शादी की फ़ोटो तुरंत डाल देना, इधर शादी हुई नहीं, फेसबुक इंस्टाग्राम भर दिया फ़ोटो से, नज़र हाय इतनी लग जाएगी, उन लोगों की भी लग जाएगी जिन्हें आप जानते ही नहीं हो। और होगा क्या, आपके रिश्ते में खटास पड़नी शुरू हो जाएगी, झगड़ा हो रहेगा किसी न किसी बात पे। तो नज़र हाय बहुत गंदी होती है, ये रिश्ते बर्बाद कर देती है, ज़िंदगियां बर्बाद कर देती हैं, तबाह कर देती है। किसी मकान को भी नज़र लगा दो ना तो वो मकान भी नहीं खड़ा रह सकता, तो वो तो नॉन लिविंग आइटम है, तो इंसान की तो बिसात ही क्या है। तो इसीलिए अपने आप को बचाइए और इन गलतियों को मत कीजिए। आप बचे रहेंगे और आपकी शादियां भी बची रहेंगी। अगेन थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो हर तरीके की negativity से बचेंगे। और जो भी लोग negativity के शिकार हैं या प्रेत रोगी हैं, वो हमारा प्रोटेक्शन locket पहने, उसके बाद ही वो शादी करें ताकि आपका बचाव हो। और आप संपर्क कर सकते हैं, कंसल्टेशन लेके मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। कोई भी आपको remedies चाहिए तो, शादी नहीं हो रही है या शादी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उसी हिसाब से आपको सॉल्यूशंस दिए जाएंगे, remedies कराई जाएंगी। आपको उसके लिए mobile number 8130331007 पे संपर्क करना होगा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, 8130331007। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएगी। आप dhuni के लिए, प्रोटेक्शन locket के लिए भी यहाँ संपर्क कर सकते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla।